हेलो दोस्तों, प्रस्तुत है आपके सामने a dialogue on civilisation का सेकंड पार्ट। इस वीडियो का पहला भाग हमारे चैनल पे मौजूद है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी मौजूद है और उसके साथ ही वीडियो में भी इसका लिंक दिया हुआ है। तो अगर आपने पहला भाग इसका नहीं देखा है तो पहला भाग ज़रूर देख लें, क्योंकि इससे आपको होल चैप्टर को समझने में बहुत आसानी होगी। तो a dialogue on civilisation एक कन्वर्सेशन है, एक वार्तालाप है दो व्यक्तियों के बीच में। इसमें एक छोटी बच्ची है लूसी और लेखक स्वयं है। तो लेखक प्रयत्न करते हैं कि किसी तरह क्वेश्चन आंसर करके लूसी को ये समझाया जा सके कि Civilization क्या है, सभ्यता और सभ्य होने में क्या फ़र्क है। इसके राइटर हैं सी एम जोड। तो चलिए आइए शुरू करते हैं a dialogue on civilization part 2।
तो लूसी आगे कहती है and then they get tired of it. तो कहती है उसके बाद वो उनका मन भर जाता है उससे, है ना? Yes, because when you have a certain amount of doing just what you want and enjoying the sort of things you like, you don't want any more. तो क्या होता है कि जब तुम्हारे पास कोई चीज़ बहुत सारी संख्या में आ जाती है तो उसके बाद क्या होता है कि तुम उसे फिर ज़्यादा पसंद नहीं करते। Lucy, like getting tired of treacle toffees. तो वो कहती है कि जैसे कि आप ट्रिकल टॉफियाँ जो होती हैं उससे भी आपका मन भर जाता है। But you can always stop and begin again. लेकिन वहाँ पे वो एक छोटे सा उदाहरण देती है, लेकिन ये भी तो हो सकता है आप उसे खाना बंद कर दो कई दिन, उसके बाद फिर शुरू करो खाना। लेखक, that is what the Romans did, they used to eat enormous meals. तो लेखक कहते हैं रोमन्स जो थे, रोमन्स जो इटली का जो साम्राज्य था बहुत पहले, तो उसका उदाहरण देते हुए कहते हैं कि यही बात रोमन भी करते थे, क्योंकि वो खाने के बहुत शौकीन थे, इनॉर्मस मील्स, तो वो बहुत बड़ा भोजन करते थे। And when they couldn't eat any more they took something to make them sick, then when they were empty they begin to eat again. दोस्तों ये बड़ा रोचक पहलू है यहाँ पे। यहाँ पे क्या था कि जो रोमन थे, जो इटली का साम्राज्य था, वो लोग खाने पीने के बहुत शौकीन हुआ करते थे और वो हमेशा खाते रहते थे। हमेशा खाना खाना और अच्छा खाना खाना उनकी मान लीजिए एक हॉबी थी। तो क्या करते थे कि वो खाते थे बहुत पकवान वगैरह जो भी थे, और जब उनका पेट पूरा फुल हो जाता था तो उनका पेट फुल हो जाता था, लेकिन उनकी जो इच्छा होती थी खाने की वो मरी नहीं होती थी। तो वो क्या करते थे, बाहर जाते थे और किसी तरह से उस खाने को बाहर निकाल लेते थे उल्टी वगैरह करके। और जब पेट उनका उल्ट खाली हो जाता था तो वो फिर वापस आते थे और उसके बाद में फिर खाना शुरू कर देते थे। But I don't call that being civilized, do you? तो वो कहते हैं लेकिन ये करना तुम्हें क्या लगता है सभ्य है? तो लूसी कहते हैं नो आई डोंट, नहीं मुझे नहीं लगता, माई सेल्फ। तो लेखक आए कहते हैं after all pigs do that, जो सुअर है वो भी यही करते हैं, although they haven't the sense to be sick afterwards लेकिन वो क्या करते हैं, बाद में वो ऐसा नहीं करते जैसा कि ये रोमन्स करते थे कि फिर से मतलब उल्टी करके फिर से खाना शुरू कर दें। तो पिग्स का क्या होता है, ये भी दिन भर चरते रहते हैं, कुछ ना कुछ इनको खाने के लिए जैसा भी मिल जाए, जहाँ भी मिल जाए, ये खाते रहते हैं। Lucy and pigs are not at all civilized वो कहती है कि और जो सुअर हैं वो तो सभ्य है नहीं। Well then let us say that using money and power just to get what you want and do what you like, although it may be very nice for a time, isn't being civilized. तो कहते हैं कि अब ये एक बात तो साफ है कि पैसा और जो पावर है, मतलब जो हम कुछ भी खरीद सकें, हम कुछ भी कर सकें, ये शायद ठीक लगे कुछ समय के लिए, लेकिन हम इसे सभ्यता नहीं कह सकते, हम इसे सभ्य होना नहीं कह सकते। In other words, civilization is not just being splendid and grand and living in luxury. और जो सभ्यता है इसका मतलब ये नहीं है कि आप महान, ग्रांड जो होता है महान हो, लिविंग इन लग्जरी एकदम शान शौकत से आप जिए, एंड स्प्लेंडेड मतलब बहुत ही भव्य हो। तो भव्यता के साथ जीना, बहुत आलिशान तरीके से लाइफ जीना, इसे हम सभ्यता नहीं कह सकते। And since most of the world who have been rich and powerful have used their money and power in this way, they weren't civilized. और जो बहुत ही धनवान, बहुत ही ऊंचे लोग हुए हैं, उन्होंने अपने पैसे और शक्ति का प्रयोग इसी तरह से किया है, लेकिन वो सभ्य नहीं थे। Lucy, and isn't it being civilized to own gorgeous things like the caliphs in the Arabian Nights? तो लूसी फिर कहती है कि तो इसका मतलब है जो जो खलीफा थे अरेबियन नाइट्स में, जो शासक थे, इसका मतलब वो भी क्योंकि उनके पास आलीशान चीज़ें थी, इसका मतलब ये नहीं कि वो सभ्य थे। वो प्रश्न पूछ रही है यहाँ। तो लेखक कहते हैं no, there must also be beautiful things like the plays and pictures we are talking about. नहीं, ये सिर्फ आलीशान चीज़ें होना ही सभ्यता नहीं है, बल्कि इसके साथ सुंदर चीज़ें जो होती हैं, जैसे कि नाटक हो गए, जैसे कि तस्वीरें हो गई, वो भी हों। How do you know which are the beautiful things? तो लूसी कहती है हमें कैसे पता चले कि ये जो चीज़ है वो सुंदर है? By seeing which are the ones you don't get tired of. तो वो चीज़ें जिसे देखने से हम कभी हमारा मन ना भरे। ब्यूटीफुल थिंग्स लिव, जो अच्छी चीज़ें हैं, जो सुंदर चीज़ें हैं, वो जिंदा रहती हैं। That is to say people go on liking them in all ages. और यहाँ कहने का मतलब ये है कि जो लोग होते हैं वो हर उम्र के लोग इसे पसंद करते हैं। But things which are the grown up substitute for treacle toffees last only a short time. और जो वयस्क लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, जिन चीज़ों को वो ट्रिकल टॉफ़ी की जगह यूज़ करते हैं तो जैसे पहले एग्जांपल दिया था कि टॉफ़ियों की तरह अगर आप उसको बहुत ऐसी आलीशान चीज़ें जिससे आप बहुत मात्रा में ख़रीद लेते हो तो फिर उससे आपका मन भर जाता है। तो जो ये ग्रोन अप हैं, ये भी ये विलासिता की जो चीज़ें होती हैं, इसको ट्रिकल टॉफ़ी की तरह यूज़ करते हैं मतलब बहुत सारा खरीद लेते हैं या, या इनके पास होता है। और जो ट्रिकल टॉफ़ियाँ ये एक निश्चित समय तक ही आपको अच्छी लगती हैं because people get tired of them और उसके बाद जो लोग हैं उससे उनका मन भर जाता है। But let's go back a bit क्यों नहीं हम थोड़ा पीछे जाके देखते हैं। Those shops and machines and cars we are talking about they are not at all beautiful yet we thought they might have something to do with being civilized. तो जो भी मशीनें हैं, जो भी कार्स हैं, ये सुंदर नहीं है, लेकिन हमें लगा कि शायद उनका सभ्यता से किसी न किसी तरीके से रिश्ता था। Lucy yes and I know what it is हाँ और मुझे पता है कि ये कौन सी बात है। They have all been invented and making invention is the sort of thing people do when they are civilized तो कहती है हाँ क्योंकि इन्वेंटेड इन सब का आविष्कार किया गया था। और आविष्कार करना कुछ ऐसी चीज़ है जो लोग करते हैं जब वो सभ्य होते हैं। It is because James Watt watched the kettle and Newton saw the apple drop and things like that that are inventions now. और वो आगे कहती है कि ये इसलिए हुआ क्योंकि जेम्स वॉट जिन्होंने ये स्टीम का इंजन बनाया था, उन्होंने कैटल को देखा, केतली से मतलब कैसे भाप निकल रही थी, उन्होंने वो देखा। न्यूटन जो हमारे आइजैक न्यूटन थे, उन्होंने देखा कि कैसे सेब पेड़ से नीचे गिर रहा है एंड थिंग्स लाइक that. उसी तरह से दूसरे दूसरे आविष्कार। तो लेखक कहते हैं well lots of people had seen kettles boil and apples fall down before Watt and Newton, yet they did not invent anything. चलो यहाँ पे ये देखो कि बहुत सारे लोगों ने जेम्स वॉट से पहले केतली को उबलते देखा होगा और बहुत सारे लोगों ने न्यूटन से पहले सेब को नीचे ज़मीन पे गिरते देखा होगा, लेकिन yet they did not invent anything. लेकिन उन्होंने कोई भी आविष्कार नहीं किया। Why not? उन्होंने क्यों नहीं किया? Lucy, they didn't notice anything special about them I suppose. तो लूसी कहती है शायद उन्हें इन चीज़ों में कोई विशेष बात नज़र ना आई हो, जहाँ तक मुझे लगता है। तो लेखक कहते हैं क्वाइट, हाँ ये बात है, but Newton and Watt did. लेकिन जो न्यूटन थे और जो जेम्स वॉट थे उन्होंने देखा, उन्होंने देखा कि सेब नीचे क्यों गिरा है और केतली से जो भाप है वो क्यों बाहर निकल रही है। दैट वाज द पॉइंट, और ये जो है इसका मेन पॉइंट था। Falling apples and boiling kettles caused them to think new thoughts, and because they thought new thoughts, man came to understand more about the world and to invent things. तो उन्होंने देखा कि ये जो गिरता हुआ जो सेब था और जो उबलती हुई जो केतली थी, इसने उनको नए विचार दिए। और क्योंकि उन्होंने नए विचार से सोचा, ये जो दो आदमी थे, इन्हें संसार के बारे में और अधिक जानकारी हासिल हुई और इन्होंने जो है नए आविष्कार किए। Now although I am not sure about the things we actually invent I do think that this business of thinking new thoughts, whether they lead to invention or not, is a sign of being civilized. तो कहते हैं कि ये जो नए विचार हैं इसके बारे में मुझे इतना नहीं पता कि इससे शायद आविष्कार हो या ना हो, लेकिन नए विचारों को सोचना, नए तरीके से सोचना हमें सभ्य बनाता है। तो लूसी कहती है वाई, क्यों? Because so long as people go on just thinking the same as one another, nothing ever changes. तो कहते हैं कि अगर हम लोग एक दूसरे के बारे में हमेशा एक ही विचार रखें तो कुछ चेंज नहीं होगा। Lucy, you mean that if everybody had always thought the same as their parents, we should still be savages? तो लूसी कहती है तो आपके कहने का मतलब ये है कि अगर हम भी उसी ढर्रे से सोचें जिस ढर्रे से हमारे जो पेरेंट्स हैं, हमारे उनके भी जो पेरेंट्स हैं, जो पीढ़ियां हैं, जिस तरह से वो सोचती आई थी, उसी तरह से अगर हम भी सोचते रहें तो हम अभी भी असभ्य होंगे। सैवेजेस का मतलब होता है असभ्य। दैट्स इट. हाँ, यही बात है। It is because people think new things that civilization happens. और ये जो न्यू थिंकिंग है, इससे जो है सभ्यता बढ़ती है। And to think what is new, they must also think freely. और नए विचारों को सोचने के लिए ज़रूरी होता है कि वो स्वतंत्र रूप से सोच सकें। Why shouldn't they? क्यों नहीं? Well, they haven't, you know, नहीं सोच पाते। तुम्हें पता है, most people who have thought for themselves have been told that it was wicked to think differently from other people. बहुत सारे लोग जो अपने नज़रिए से सोचना चाहते थे, उन्हें ये बताया गया कि विकेट, विकेट का मतलब होता है जो ठीक नहीं है, जो गलत है, जो डरावना है। तो उन्हें ये बताया गया कि औरों से जुदा होकर सोचना, औरों की तरह सोचना रखना ठीक बात नहीं है। Usually there have been priests who have told them that if they thought this or that, the gods would punish them. और ज़्यादातर ऐसे मामलों में पुजारी होते थे और वो कहते थे अगर तुमने ये सोचा, अगर तुमने वो सोचा तो भगवान तुम्हें सजा देंगे। तो ये उस समय की बात हो रही है जब कई देशों में समाज के कई वर्गों पर पुजारियों का आधिपत्य था, उन्हें, उन्हें सबसे बड़ा तबका दिया माना जाता था। और ये चाहे पुजारी हों, चाहे मस्जिद से हों या, या मंदिरों से हों, तो ये लोगों को कहते थे कि अगर आपने ऐसा किया तो जो भगवान है, जो ईश्वर है, ये आपसे नाराज़ हो जाएगा। तो इस संदर्भ में बात कही गई है कि वो लोगों को कहते थे कि जो जो लिखा गया है, जो बताया गया है, वही सही है, उसके अलावा आप अपने तरीके से अगर सोचोगे तो ईश्वर आपसे नाराज़ हो जाएगा। And thought and thought what they were told to think और उन्होंने कहा गया कि इस तरह से सोचो। And even if there hadn't been priest people always get disliked who think or act differently from their neighbours और सही मायनों में देखा जाए तो पुजारी होना हो, पादरी होना हो, मौलवी होना हो, जो लोग थोड़ा अलग सोचते हैं, उन्हें, उन्हीं के वर्गों में पसंद नहीं किया जाता। और ये बात शायद आजकल के दौर में भी लागू होती है कि अगर आप समाज से अलग सोचते हो तो समाज आपको ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। Look how beastly you are to new girls at school who are a bit different from the others and grown ups are just the same. अब वो लूसी को कह रहे हैं कि देखो बीस्टली मतलब जो थोड़ा पशु की तरह है, जो थोड़ा असभ्य है, जो थोड़ा आ, मतलब डर पैदा करने वाला है। तो कहते हैं देखो तुम किस तरह से, जब तुम तुम्हारे स्कूल में नई लड़कियां आती हैं और जो तुम्हारी तरह नहीं दिखती, जो तुम्हारी तरह नहीं होती, जो तुम्हारी तरह व्यवहार नहीं करती, तो उसको उससे तुम किस तरह मतलब बिहेव करती हो, ठीक है। तुम उस, उनके प्रति शायद रूड होती हो, उनको तुम पसंद नहीं करती, उनको शायद तुम तंग करती हो। और इसी तरह जो वयस्क हैं, जो एडल्ट्स हैं, वो भी इसी तरह का व्यवहार करते हैं। अगर उन्हें लगता है कि ये जो बंदा है ये हमारी तरह नहीं है, हमारी तरह नहीं दिखता, हमारी तरह व्यवहार नहीं करता, हमसे अलग है, इसके कपड़े अलग हैं, इसकी इसकी सोच अलग है, या इसका जो वर्ण है वो अलग है, तो वो उसको परेशान करने की कोशिश करते हैं। Now to think freely is very often to think differently. स्वतंत्र रूप से सोचने का मतलब है कि आदमी डिफरेंट होकर सोचे, मतलब उसकी सोच औरों से जुदा हो। And these things make it very difficult for people to think freely. और ये जो चीज़ें हैं, जो बंधन हमारे ऊपर समाज ने लगाए हुए हैं, हमारे पड़ोसियों ने लगाए हुए हैं, हमारे व्यवस्था ने लगाए हुए हैं, इससे अलग होकर सोचना बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। Yet as we have seen, without free thinking there can be not civilization. और आप ये देख सकते हो कि जहाँ पर स्वतंत्र रूप से सोचने की शक्ति नहीं है, स्वतंत्र रूप से सोचने का जरिया नहीं है, वहाँ पर सभ्यता नहीं हो सकती। Lucy, but I still don't see why more people don't think freely if it is as important as you say. तो लूसी अब वो बेचारी बच्ची फिर एक प्रश्न पूछती है, कहती है कि तो मुझे ये समझ नहीं आता, जब ये डिफरेंट सोचना, फ्रीली सोचना इतना इम्पोर्टेंट है, तो लोग ऐसा क्यों नहीं करते? There are a lot of things which are necessary before a person gets the chance. बहुत सारी चीज़ें हैं कि वो होनी चाहिए। अगर आदमी को फ्रीली सोचना है, आदमी को डिफरेंटली सोचना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि कोई कुछ चीज़ें हैं जो उसके पास उपलब्ध हो। फॉर इंस्टेंस इंस्टेंस का मतलब हो गया उदाहरण ही मस्ट हैव सिक्योरिटी उसके पास सुरक्षा हो। Nobody can think about things if he is afraid of being robbed or murdered at any moment तो कहते हैं अगर आदमी को सुरक्षा की बिना डिफरेंटली सोचना पड़े तो उसे तो डर होगा ना कि शायद उसको लूट लिया जाए या उसको मार दिया जाए। Also he must have leisure to think in leisure का मतलब हो गया फ्री टाइम आपका। तो उसके पास समय भी होना चाहिए। And he won't have that if he has to give all his attention to getting food to eat and clothes to wear और अगर उसके पास स्वतंत्र टाइम नहीं होगा, स्वतंत्र टाइम से मतलब ये है कि अगर कोई आदमी सुबह सात बजे से रात के दस बजे तक अगर उसको अपना पेट पालने के लिए, दिहाड़ी करने के लिए जाना पड़ता है तो उसके पास कब समय होगा कि वो स्वतंत्र रूप से सोच सके या समय निकाल कर कुछ सोच सके। If that is to say he spends all his time earning his living अगर वो सारे दिन काम ही करता रहे and he must have other people to talk to और उसके पास दूसरे लोग भी हैं जिससे वो बात कर सके so that you may say that Security, leisure and society which are all necessary to free thinking are necessary also to civilization. तो हम यहाँ कह सकते हैं कि सभ्यता को आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी है कि वहाँ पे सुरक्षा हो, समय हो, समाज हो, ताकि हम स्वतंत्र रूप से सोच सकें। Lucy is that all about civilization तो जो सभ्यता है, क्या ये इसी से परिभाषित होती है? I think there may be one other thing मुझे लगता है कि शायद एक चीज़ और है। तो लूसी कहती है व्हाट इज़ दैट क्या है वो? All this business about being good कि आदमी अच्छा बनने की कोशिश भी करे। Lucy but what has being good to do with it लेकिन अच्छा होने से इसका क्या संबंध है? Nobody wants to be good really they are only good because they get into rows if they are not तो कहती है कोई भी अच्छा नहीं होना चाहता। वो अच्छे इसलिए होते हैं ताकि झगड़े में ना पड़े probably and again it is just the same with grown ups और ये बात जो है वयस्कों पे भी लागू होती है। If I want to kidnap somebody else's children of or cut his throat or steal his car or play with his tennis racket I would do it partly because I should get get into such a row if I were found out. तो कहते हैं कि अगर मैं किसी के बच्चे का अपहरण करना चाहूँ उसका गला काटने की कोशिश करूँ, उसकी कार चुराने की कोशिश करूँ और उसका जो टेनिस का रैकेट होता है, वो जो टेनिस का बल्ला जो होता है, उसके, उससे खेलने की कोशिश करूँ बिना अनुमति लिए, मैं इसलिए नहीं करता क्योंकि अगर मैं पकड़ा जाता हूँ तो वहाँ पे झगड़ा होगा, Lucy. But what has that got to do with civilization लेकिन इससे सभ्यता के साथ क्या संबंध है? Just this and if we all took what we wanted to and ran off with one another's children and stole one another's rackets, things just couldn't go on. यही बात है। अगर हम लोग जो भी हमें पसंद हो हम वो ले लें, या दूसरों के बच्चों के साथ भाग जाएँ, या चुराएँ, या दूसरे की जो बल्ले हैं, रैकेट हैं, वो चुरा लें, इससे कोई भी चीज़ आगे नहीं जाएगी। We should all be quarreling and fighting for one thing and for another. Nobody would be able to invent anything or make beautiful things. तो क्या होगा कि ऐसा होते समय हम सब लोग क्वारलिंग मतलब झगड़ा करते रहना। तो कहता है कि हम सब झगड़े कर रहे होंगे, एक दूसरे से लड़ाई कर रहे होंगे, और कोई भी बंदा जो है कोई भी नई चीज़ ईजाद नहीं कर पाएगा या अच्छी चीज़ या सुंदर चीज़ नहीं बनाएगा, और जो जीवन है वो बहुत ही डरावना हो जाएगा। तो ये बात आप यहाँ पे क्या है कि Civilization होने के लिए ज़रूरी होता है, सभ्यता होने के लिए ज़रूरी होता है, सभ्य होने के लिए ज़रूरी होता है कि हमारे मन में जो भी है, हम जो भी करना चाहें उसे करने की पूरी आज़ादी ना हो। ये मतलब अच्छे कामों के लिए तो ठीक है, लेकिन अगर कोई आदमी बुरा है और वो चाहता है कि नहीं उस जितनी भी अच्छी कारें उसी के पास हो, जितनी भी पावर हो उसी के पास हो, तो अगर हम में से हर आदमी ये सोचने लगे तो उससे क्या होगा कि ज़िंदगी जहाँ है, समाज जहाँ है, सभ्यता जहाँ है, वहाँ की वहीं रुक जाएगी, वो आगे नहीं जा सकती, क्योंकि हम सब एक दूसरे को मरने मारने पे तुले होंगे। क्योंकि अगर वो चीज़ हमें नहीं मिलेगी तो हम उसे छीनना चाहेंगे, अगर छीनना चाहेंगे तो, तो क्या होगा, वहाँ झगड़े होंगे, फसाद होंगे। Lucy, is that why grown up people keep the rules and are good?
तो यहाँ लूसी पूछ रही है, क्या यही कारण है कि जो लोग हैं नियम में रहते हैं और अच्छे हैं, मतलब वो झगड़ा नहीं करते या फिर किसी परेशानी में नहीं पड़ना चाहते, क्योंकि ऐसा करने से उनका हर किसी के साथ विवाद होगा और झगड़े होंगे। तो क्या यही कारण है कि नियम बने हैं और लोग अच्छे हैं? Perhaps it's not the only reason. नहीं, यही शायद एक कारण ना हो। I am not sure, वैसे मुझे पूरा पता नहीं है, but it is certainly one of the main ones. लेकिन इसकी कहीं ना कहीं भूमिका जरूर है। So you see this business of being good has something to do with civilization. जैसा कि तुम देख सकती हो कि ये जो हम अच्छा बनने का प्रयास करते हैं, इसका सभ्यता का किसी न किसी प्रकार से नाता जरूर है। And being good means acting justly towards your neighbour. और अच्छा बनने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने पड़ोसी के साथ आपका बर्ताव अच्छा हो, and respecting his property and obeying the law. और आप उसकी जो चीज़ें हैं, उसका जो रहन सहन का तरीका है, उसके प्रति आपका आदर भाव हो। मतलब एक पड़ोसी का दूसरे पड़ोसी के साथ, भले ही वो एक दूसरे से
कई चीज़ों में मेल ना रखते हों, लेकिन तब भी वो एक दूसरे के प्रति आदर भाव की भावना रखें एंड ओबेइंग द लॉज और कानून का पालन करें and perhaps other things as well और इसके साथ ही शायद दूसरी चीज़ें भी हैं जो शायद हमें माननी चाहिए। Lucy what things I should like to know what being good is कौन सी चीज़ें मैं इसके बारे में और ज़्यादा जानना चाहूँगी my self so should I और मैं भी। So would lots of people और इसके साथ ही और बहुत से लोग भी ऐसा करना चाहेंगे। Anyway we have discovered some of the things that count as being civilized जो भी हो, हमें कुछ बातें पता चली जिससे हमें पता चलता है कि सभ्य होना क्या है। मेकिंग ब्यूटीफुल थिंग्स अच्छी चीज़ें बनाना thinking freely and thinking new things स्वतंत्र रूप से सोचना और नई चीज़ों के बारे में सोचना एंड कीपिंग द रूल्स और जो कानून है उसके दायरे में रहना without which people couldn't get on together और अगर ये ना हो तो लोग शायद एक दूसरे के साथ रह भी नहीं सकेंगे। Grown ups call the first of these things art और जो ये वयस्क लोग हैं, ये इन चीज़ों को कला कहते हैं। The second science and philosophy और ये जो दूसरी चीज़ है, ये विज्ञान और दर्शन है। And the third political justice and ethics और जो तीसरा जो है, ये राजनीतिक न्याय और आचार विचार है। Now these things may not be all civilization is हालाँकि ये सारी चीज़ों को ही हम Civilization या सभ्यता नहीं कह सकते but anyway they will do to go on with लेकिन अगर इतनी चीज़ें भी हमारे पास में हो तो हम सभ्यता के मार्ग पे चल सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट का जो पैराग्राफ है, इसमें लेखक कहते हैं कि जो नई चीज़ें ईजाद करना, जो सुंदर चीज़ें ईजाद करना, वो वयस्क लोग उसे आर्ट कहते हैं मतलब वो कला हो गई। स्वतंत्र रूप से सोच सकना और नई चीज़ों के बारे में जो सोचना है, वो आपको विज्ञान और दर्शन शास्त्र हो गया। और जो तीसरा है कीपिंग द रूल्स ये आपका हो गया पॉलिटिकल जस्टिस मतलब जो राजनीतिक न्याय है और एथिक्स मतलब जो आचार विचार है। और ये जो चीज़ें हैं, ये ज़रूरी नहीं कि इतनी ही चीज़ों से सभ्यता बनती हो, या लोग सभ्य होते हैं, या सोसाइटी सभ्य होती है, लेकिन ये चीज़ें फ़िलहाल उस मार्ग पे, सभ्यता के मार्ग पे या सभ्य बनने के मार्ग पे चलने के लिए फ़िलहाल काफ़ी है। तो दोस्तों, ये था a dialogue on civilisation का दूसरा और अंतिम भाग। होपफुली आपको पसंद आया हो। अपने विचार हमें ज़रूर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी आपसे एक नई रचना के साथ फिर मुलाकात होगी। तो तब तक के लिए गुड बाय।